गुड मॉर्निंग आल अफ यू, क्लास वन, लेशन वन का जो हम पढ़ाने जा रहे हैं, आवर स्राउंडेश, हमारे चार ओर क्या है, उसके बारे में जानकारी लें हैं, तो हम देखते हैं, लिविंग अन लिविंग थी, सजीव और निर्जीव प्रानी के बारे में हम लोग क्लास रूम, जब हम आदे हैं, तो क्लास में ही देख लेंगे कि, क्लास रूम में हमारा क्या लिविंग है, क्या बारे में देख लेंगे, यह चौक और जितने दुदिधी से लेट है बुक है पैंसील है टेबल है चेयर है तो ये सब आपका आता है नविविंग में आफंगव। क्लास्रूम की ओर जाते हैं वहां देखते हैं कि हमारा प्लांट है एनिमल्स है और उसके बाद देखते हैं कि स्टुडेंट है वाई है ये सब जो है living थिंग में आते हैं तो पहले हम चर्चा करके उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि living and non living फिर डिटेल से उसको डिफाइन करके हम बताते हैं कि सजीव और नर्जीव क्या है उसके बारे में बारी बारी से चर्चा करें Everything surrounding us is part of our surroundings पर तेक चीज जो चारो और हम लोग देख रहे हैं उसे जो है चारो और देखते हैं उसी पार्ट को हम लोग चारो और बाटते हैं और वो surroundings कहलाता है We find living and non-living things in our surroundings हम लोग पाते हैं कि ये चारो और जो हम देख रहे हैं उसी में कुछ नर्जीव है और कुछ सजीव है तो living things have life in them सजीव प्राणी जो है उनमें जान नहीं होती है और living things जो है उसमें जान होती है तो देखेंगे कि living things किसे कहेंगे non-living things कैसे हम फर्क समझेंगे तो living things में तो सबसे पहले हम लोग पढ़ा कि living things have life in them सजीव प्राणी के पास जो प्राण नहीं प्राण होता है living things do not have life in them नर्जीम में सबसे पहले जान नहीं होता है तो अब हम आगे चर्चा करते हैं living things all animals plants as well as human being are living things जितने भी जानबर पेर को दें और सबसे पहले मानूम है वो सजीव प्राणी में आते हैं उसका अब किस-किस भाग में हम कैसे बाठते हैं देखेंगे कि यह सजीव प्राणी है तो उसके बारे में चर्चा करते हैं living things सजीव प्राणी जो है on their own तो living things move on their own सजीव प्राणी अपने से चल सकता है living things grow, feel, eat, breathe सजीव प्राणी जो है बढ़ता है, मैसूस करता है, खाता है, शांस लेता है living things reproduce more of their kind और सजीव प्राणी जो है अपने जैसा बहुत से प्रकार से उत्पन करने की क्रिया करता है तो यह हम समझेंगे कि यह living things है, सिनॉप्सिस जह है, आज के बारे में हम लोग ने देखा कि classroom और playground में क्या-क्या living है और क्या-क्या non living है, तो यही है हमारा आज का सिनॉप्सिस में पहले classroom और playground को देखा, उसके बाद आगे बढ़े living और non living thing के बारे में चर्चा किये, जिसमें की living thing की चर्चा हो गई हाँ, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, आबर surroundings में living thing का हम लोग चर्चा कर लिए, उसके बाद non living things के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे, non living things cannot move, eat, feel, grow, reproduce, young ones and breathe, सजी प्रानी जो है, ना तो चल सकता है अपने से, ना ही खाता है, ना ही महसूस करता है, ना ही बढ़ता है और ना ही अपने जैसा भी उत्पन भी कर सकता है, कोई बच्चे कहेंगे कि में गारी तो चल रही है, लेकिन हम उसे समझाएंगे कि उसमें बैटरीक डालें तब चल रहा है, ना कि वह अपने से चल रहा है तो यह सजी प्रानी खुद से चलता है, लेकिन इसमें जो भी चल रहा है, तो यह हम नहीं समझेंगे कि वह लिविंग थिंग है, तो ना ही चल सकता है, ना बढ़ता है, तो एंड कार और नन लिविंग थिंग, हम सरक पे भी देखेंगे कि कार जो है चल रहा है, तो क्या हम अब उसे समझेंगे कि यह लिबिंग तींग है नहीं हम समझ्झाएंगे कि इसमें दिया गया है इसमें तेर लगते हैं उसके द्वारा मैंन में याउसे लेकिन यह चलता नहीं कि उसमें जान नहीं होती है तो सजीब और निर्जीब में हम लोगों ने अंतर देखा कि सजीब पराणी क्या है और निर्जीब क्या है अब उसके बार नमर आते है कि नेचरल थींग्स प्राकरतिक चीजे क्या है तो प्राकरतिक चीजे के वारे में जानका रिलेंगा Some non-living things such as mountain कुछ जो है निर्जीब चीजे वह क्या होता है जैसे कि आता है पहार यह प्याता ॉयरीन विंग्समें आदा और इसे हम नेचुरल थींग भी कहेंगे वाटएर ट्रॉकर और फानने नेचर तो पानिये है पत्थर है यह हम रप्रकृथितować है इसे हम कहेंगे कि natural things में ला सकते हैं they are not made by man तो ये जो है मानव से निर्मित नहीं है और they are called natural thing एक तरह से हम यह भी कर सकते हैं कि जो मानव द्वार निर्मित नहीं है पहले से है प्राकृतिक ने जिसने पहले से रखा है तो उसे हम natural thing कहेंगे मानो निर्मित नहीं है उसे भी हम natural things में ला सकते हैं तो mountain, river, rock ये सब जो है हमारा natural things है उसके बाद हम जानकारी लेते है man-made thing कि मानो से बना हुआ जितना भी समान है उसके बारे में कि कैसे non-living things like pencil, trend and clothes are made by man तो man-made thing जो है अब हम देखेंगे कि non-living things like pencil, trend and clothes are made by man जो निर्जीव प्रानी है तो non-living things को हम कह सकते है man-made thing वो निर्जीव प्रानी होता उसमें हम जान नहीं दे सकते हैं जैसे कि मानो निर्मित द्वारा है, pencil है, trend है और कपरे है यह सब मानो की द्वारा निर्मित है, things made by man are called man-made thing साधारन सी बात में हम कह सकते हैं कि जो चीजे को मानो निर्मित किया है उसे man-made things कहेंगे तो आज our surrounding chapter में हम लोगों ने संचेप सिनॉप्षिक्स में हमको देखना है संचेप जिसे करते हैं living thing की चर्चा किये हम लोग उसके बाद living thing के बारे में जानकारी लिए कि उनमें प्रान नहीं होता है और बढ़ता नहीं है उसके बाद हम लोग ने जानकारी लिए non-living things कि नर्जीप प्रानि की जिसमें कि जान नहीं होता है वह अपने से चलता भी नहीं है बढ़ता भी नहीं है उसके बाद हम लोगों ने देखा कि natural thing natural thing के बारे में चर्चा लिया तो क्या देखा कि वो प्राकृतिक चीजें हैं और उसे हम non living things भी का सकते हैं उसके बाद फिर man mad thing वो भी non living things में ही आ सकता है तो non living things में man mad thing भी आ गया और सारी जानकारी लिए इस तरह से हम देखेंगे कि classroom में playground में क्या-क्या living है क्या non living है सारी जानकारी को लेते हुए आज का classroom thanks